Hello friends, today I am going to announce a very important news for you. दरअसल जैसा कि आप लोग जानते हैं कि DS Science Institute की तरफ से आपके लिए एक टेस्ट सीरीज़ अनाउंस की जा रही है और टेस्ट सीरीज़ जैसा कि आप लोग जानते ही हैं, टेस्ट सीरीज़ अपने आप में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। यानी कि ये जो सेशन है, इस सेशन का लास्ट टाइम यानी कि जनवरी की अगर हम बात करें, जनवरी में ये टेस्ट सीरीज़ आपके अनाउंस हो रही है और जनवरी की दो तारीख से यानी कि सेकेंड ऑफ जनवरी आपकी ये टेस्ट सीरीज़ शुरू हो जाएगी। ये टेस्ट सीरीज़ अपने आप में इतना बड़ा रोल रखेगी आप लोगों के लिए कि ये प्रैक्टिस तो आप लोगों को करवाएगी करवाएगी, आपके एग्ज़ाम के जो पेपर पैटर्न होगा उस पेपर पैटर्न को भी आपसे इंट्रोड्यूस कराएगी, साथ में आपके अंदर जो एग्ज़ाम का जो फोबिया होता है ना, फोबिया को आपको ये हटाने के लिए आपकी मदद करेगी, रिमूव करने में आपकी मदद करेगी। तो अगर हम देखें कि अपने कौन-कौन से टेस्ट यहाँ लगने वाले हैं, तो मैं आपको बता देता हूँ कि एक तो दो जनवरी को यूनिट टेस्ट लगने वाला है। दरअसल इसको डिवाइड किया गया है यूनिट्स के अंदर। यूनिट से क्या होगा कि आप लोगों के लिए एक, एक पार्ट मिल जाएगा, एक भाग मिल जाएगा कि जिसमें आपको किस तरह से प्रिपेयर अपने आप को करना है। जैसे basic mathematics used in physics, vector units, dimensions, measurement and electrostatics आपको दी जाएगी। दरअसल ये सारा जो सिलेबस है ये आपके सब्जेक्ट वाइज और कुछ टॉपिक वाइज बांटा गया है। तो फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स का ये आई I T J E के लिए, आप मेन के लिए ये आपकी टेस्ट सीरीज रहेगी। और देख लीजिए आप, एक दो तारीख को लगेगा, एक तीन को लगेगा, एक चार को लगेगा यूनिट टेस्ट, एक आपका पाँच को रिव्यू टेस्ट होगा। रिव्यू टेस्ट का मतलब मैं समझा देता हूँ आप लोगों को कि जितना आपका ऊपर टेस्ट हो चुका है, जो भी टेस्ट नंबर वन टू थ्री आपका लिया गया है, वो वन टू थ्री टेस्ट पर वन टू थ्री टेस्ट जितने भी आपके ऊपर सिलेबस हमने कवर किया है वो सारा सिलेबस आपको एक बार रिवाइज करवाया जाएगा, जिससे कि आपको पूरी ढंग से, अच्छे ढंग से वो याद हो जाए। ये ज़्यादा ज़रूरी है। मतलब आप जो टेस्ट देते हैं पहले, दूसरे, तीसरे, यानी कि जो टेस्ट देंगे आप दो, तीन और चार तारीख को, उसका एक रिवीजन टेस्ट हो जाएगा आप लोगों का पाँच तारीख को। फिर छः तारीख को आपका फिर यूनिट टेस्ट नंबर फोर होगा, जिसके टॉपिक्स आपके ये रहेंगे फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ में। और इसके बाद आपका आ, आ, जो सेवेंथ को रहेगा एक टेस्ट, सिक्स के बाद, और फिर एट्थ को फिर आपका रिव्यू टेस्ट लगेगा। एट्थ को फिर रिव्यू टेस्ट लगेगा। और रिव्यू में ऐसा ही नहीं कि हमने केवल सिक्स और सेवन टेस्ट का कंटेंट लिया है, बल्कि आपको फर्स्ट टू सिक्स जो टेस्ट हमने लिए हैं आपके यूनिट टेस्ट, उनका सबका कंटेंट इसके अंदर लिया गया है, ठीक है ना। सातवें टेस्ट का नहीं लिया है, फर्स्ट टू सिक्स टेस्ट का लिया है। फिर unit test number six, unit test number seven जो आपके लगेंगे वो नौ को और दस को लगेंगे, ठीक है। इसके बाद में यूनिट टेस्ट नंबर एट आपका ग्यारह तारीख को लगेगा, इलेवन ऑफ जनवरी। यानी कि एक ही महीने में इतने सारे टेस्ट आप दे रहे हैं, मतलब आठ टेस्ट लगभग आप दे चुके होंगे और इसमें आपका लगभग लगभग पूरा ये मान लीजिए कवर हो जाएगा, ठीक है ना। और अब हम बात करते हैं कि <clears throat> एक रिव्यू टेस्ट और लगेगा जिसके अंदर आपके आठ, नौ और दस आपके ये लगेंगे। इसके बाद में एक यूनिट टेस्ट नंबर नाइन यहाँ पर दिया गया है, नाइन। फिर एक रिव्यू टेस्ट आपका फिर लगने वाला है, यानी कि ये आपका आठ से लेकर के तेरह टेस्ट जो हमने लिए हैं यूनिट टेस्ट उनका लगेगा। फिर ये जो आपके चार चार तो रिव्यू टेस्ट हो गए और लगभग नौ या दस आपके यूनिट टेस्ट हो गए, और इसके बाद आपके जो मेजर टेस्ट है वो चलते रहेंगे जिसमें फुल लेंथ सिलेबस, यानी कि हमने कंप्लीट सिलेबस यहाँ पर कवर कर लिया है। सोलह जनवरी से आप लोगों के कंप्लीट टेस्ट यहाँ पर चालू हो जाएंगे फुल सिलेबस से, यानी कि यहाँ पर आपको पर्टिकुलर टॉपिक नहीं दिया जा रहा है, आपको टॉपिक नहीं दिया जा रहा है, बल्कि आप लोगों को यहाँ पर कंप्लीट सिलेबस दिया जा रहा है। और ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप लोग कंप्लीट सिलेबस का रिवीजन कर लें अच्छे से। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि TEST SERIES अपने आप में, मैंने अभी बताया भी था कि बहुत बड़ा रोल रखती है, यानी कि ये एनालिसिस है। जिस तरह से आ, हम लोग <clears throat> मॉर्निंग में रेडी होते हैं, रेडी होने के समय पर हम अपने आप को मिरर में देखते हैं और अपने आप को देखते हैं कि भाई किस तरह से हम रेडी हुए हैं, हमारा जो लुक है वो ठीक है या नहीं, जबकि हम उस लुक को काफ़ी बार रेगुलर संभाल चुके हैं। इसी तरह से TEST SERIES का अपना एक रोल रहता है। आप भले प्रिपरेशन कितना भी कर लें, लेकिन TEST SERIES जब तक अच्छे से नहीं लगाओगे तब तक उस प्रिपरेशन का रिजल्ट अच्छे से नहीं आने वाला है, रिजल्ट अच्छे से नहीं आने वाला है। आप लोग कॉन्फिडेंट हो जाओगे, सबसे बड़ी बात कॉन्फिडेंट हो जाओगे। कॉन्फिडेंट के बाद आपको पेपर पैटर्न इंट्रोड्यूस हो जाएगा, और पेपर पैटर्न जब इंट्रोड्यूस्ड हो जाएगा तो मुझे नहीं लगता कि वहाँ पर आपके अंदर जो पेपर के प्रति फोबिया है, ठीक है ना, फोबिया फॉर पेपर आपके अंदर बचेगा, आपका ये पूरा ख़त्म हो जाएगा। तो I hope my dear students आप DS SCIENCE INSTITUTE की इस TEST SERIES पर रिलाई करोगे और इसको ज्वाइन करोगे। Thank you.